दोस्तों free dish card की रिपेयरिंग से रिलेटेड काफ़ी सारी कमेंट मेरे पे आई थी कि फ्री dish के कार्ड जब dead कंडीशन में हो उसको हम रिपेयर कैसे कर सकते हैं और किन किन सेक्शंस को हमने उसमें चेक करना चाहिए जब फ्री dish के कार्ड हमारा dead कंडीशन में हो। तो इसी टॉपिक पर मेरी आज ये वीडियो है, तो आपको समझाने की कोशिश करूँगा और बताऊँगा कि किस किस सेक्शन में इसका फॉल्ट आता है, इससे हम कार्ड के dead के सॉल्यूशन को रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और स्किप मत करना। चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करने के बाद इस वीडियो को लाइक जरूर करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट। जब भी आपके पास फ्री dish का कार्ड बिल्कुल dead कंडीशन में आए तो सबसे पहला सेक्शन जो हमें छेड़ना होता है या चेक करना होता है तो ये वाला देखिए, यहाँ से हमारा ये देखिए इस पिन से हमारा करंट इनपुट होता है।
दोस्तों करते हैं।
अब यहाँ पर एक रेगुलेटर लगा हुआ है, आप देख सकते हैं तीन पिन का रेगुलेटर है, एसएमडी रेगुलेटर है। तो उस पर हमने वोल्टेज चेक करनी होती है। कभी-कभी इस रेगुलेटर के ख़राब होने से भी कार्ड हमारा dead हो जाता है। आपको बताऊं, इसमें तीन पिन यहाँ पर दी हुई है, जो first, second and third. First वाली आपकी ग्राउंड की पिन है, सेकंड वाली आउटपुट करेगी और थर्ड वाली है इनपुट करेगी। तो मतलब यहाँ पर तीन साढ़े तीन वोल्ट यहाँ पे इनपुट होना है और यहाँ से जो आउटपुट होगी बीच वाली आउटपुट है। आप गलती से इसको अड़हत्तर जीरो पाँच मत समझिएगा, तो काफ़ी सारे लोग इस पर कंफ्यूज रहते हैं। तो इसकी जो ग्राउंड की पिन होगी, जो बॉडी से अटैच रहेगी, बॉडी के ग्राउंड से अटैच रहेगी, वो ये वाली है, सबसे फर्स्ट वाली। सेकंड वाली बीच वाली या सेकंड वाली या बीच वाली आप जिसे कहते हैं, वो होगी आउटपुट, जहां से हमारा वोल्टेज आउटपुट होनी है। और इस तरफ आप लास्ट में देख सकते हैं, दाहिने हाथ के लास्ट में ऐसे पकड़ेंगे तो दाहिने हाथ के लास्ट में, तो यहाँ से हमारी साढ़े तीन या तीन वोल्ट के आसपास इनपुट होगी और बीच में से आउटपुट हो जाएगी। और ये भी बीच से ही कनेक्टेड रहता है, यहाँ से आउटपुट होनी है। जो ये वाली पिन है ये ग्राउंड का यहाँ पर काम करेगी। अब चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, एक एग्जांपल दे देता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पर वोल्टेज हमें चेक करनी होगी। यहाँ पर इसको मैं थोड़ा साइड रखता हूँ और दूसरे कार्ड को यहाँ बिल्कुल मैं आपको दिखा देता हूँ। बिल्कुल यहाँ पर एक मल्टीमीटर को ले लूँगा जिसको मैं बीस की रेंज पे सेट कर लेता हूँ, आपको बता देता हूँ। यहाँ इसको ऑन कर लिया मैंने। अब ऑन करने के बाद यहाँ पर कार्ड ऑन हो चुका है। आप मल्टीमीटर पे ध्यान दीजिएगा, साथ ही इस पर भी आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर जस्ट इसके यहाँ पर जो देखिए रेगुलेटर लगा हुआ है, यहाँ पर फर्स्ट पिन आपको बताई थी ग्राउंड की है, तो फर्स्ट पिन को आप यहीं पर लगा लीजिए। देखिए ग्राउंड वहाँ पर नहीं लगाना चाहते तो यहाँ पर लगा लीजिए, इसके एल एन बी के यहाँ पर देखिए एल एन बी की बॉडी जो पिन की है उसकी बॉडी पे बाहर पे को, तो सारे ग्राउंड एक ही होते हैं। तो यहाँ पर आप मल्टीमीटर पे भी ध्यान दीजिए और साथ में मेरे को देखते रहिए कि मैं किस किस सेक्शन को, यहाँ पर बीच में सबसे पहले हम फर्स्ट पिन को चेक करेंगे जहाँ से हमारी इनपुट होनी है। इनपुट देखिए कितनी हो रही है, तीन उन्नीस, बिल्कुल करेक्ट है, इनपुट भी हो रही है। अब आउटपुट कितनी हो रही है, आउटपुट भी देख लेते हैं। एक मिनट, इसको अच्छे से सेट, बीच वाली पिन से आउटपुट होना है, यहाँ पर लगा लिया बीच पिन में।
तो एक अस्सी एक इक्यासी बिल्कुल ओके वोल्टेज हमें आउटपुट यहाँ पर मिल रही है। तो हमें यहीं पर यही सेक्शन हमने चेक करना है आईसी का, बस इनपुट और आउटपुट चेक कर लेना है, भाई इनपुट हो रहा है या आउटपुट हो रहा है ये सब देख लेना है, भाई ओके है इनपुट आउटपुट, तो यहाँ पर तो आईसी बिल्कुल ओके है। तो ये हमने चेक कर लेना होगा। अब फिर देखिए इसको मैं रखता हूँ साइड पे, अगर हमारी आईसी ओके है तो इसका मतलब हमारे किसी और कंपोनेंट में यहाँ पर प्रॉब्लम है। अब दूसरा जो प्रॉब्लम क्रिएट जिस कंपोनेंट में होता है ये भी बता देता हूँ आपको। यहाँ आप देख सकते हैं एक यहाँ पर फोर लैख की सॉरी एट लैख की आईसी लगी है, ये वाली आईसी आप देख सकते हैं, ये वाली देखिए एट लैख की है। तो यहाँ पर इसको चेंज करके देख लीजिए, किसी और बोर्ड में से आईसी उठा के इसमें लगा लीजिए और इसकी उतार के आप अलग कर लीजिए। अगर नई आईसी लगाने के बाद भी यह बोर्ड ऑन नहीं होता है, देखिए ऑन हो जाता है, इसमें से नहीं होगा तो इसमें होगा, इसमें से भी नहीं होता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वन, एक ये ट्रांजिस्टर है, एक मिनट, ये ट्रांजिस्टर की शॉर्टिंग चेक कर लीजिए, एक ये ट्रांजिस्टर है और जस्ट एक यहाँ पर, यहाँ पर रहता है, देखिए यहाँ पर ट्रांजिस्टर रहता है, तो मैंने यहाँ पर लगा रखा है। तो ये दूसरे कार्ड में आपको दिखा दूँ, एक मिनट इसको ऑफ कर लेता हूँ सबसे पहले मैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए इस कार्ड पे आप देखिएगा, बात एक ही है, तो सारे के सारे कार्ड एक जैसे होते हैं, एक और दो, इन दो ट्रांजिस्टर को बड़े वाले जो तीन लग के हैं इन ट्रांजिस्टर को आप चेक कर लीजिए, इनकी जो शॉर्टिंग वगैरह है वो चेक कर लीजिएगा। शॉर्ट है तो चेंज करके देख लीजिए, नहीं भी है हो सकता है हाफ शॉर्ट हो तो आप चेंज करके एक बार देख लीजिएगा इनको दोनों ट्रांजिस्टर को। तो ठीक है, अगर ट्रांजिस्टर को चेक करना नहीं आता है तो उसकी लिंक मैं आपको आई बटन पे या एंड स्क्रीन पे दे दूंगा, उसको भी आप देख सकते हैं। तो पहला काम आपने वोल्टेज रेगुलेटर को चेंज करके देख लेना है, दूसरा काम है आपका इस आईसी को चेंज करके देख लेना है, तीसरा है ट्रांजिस्टर को चेंज करके आपने देख लेना है। इन तीनों के बाद भी देखिए आपकी 90% जो शॉर्टिंग है इन्हीं से निकल के आ जाएगी, मतलब इन्हीं को चेंज करने से आपका कार्ड चल पड़ेगा। अगर देखिए 10% जो का इसमें फॉल्ट का रहता है वो रहता है फिर रोम आईसी का। अगर इनको चेंज करने के बाद भी अगर आपका कार्ड ऑन नहीं होता है तो आप इस रोम आईसी को परचेज करने के बाद नई रोम आईसी डाल दीजिए, आपका कार्ड डेफिनेटली ऑन हो जाएगा। तो जो मेन फॉल्ट आते हैं जो आपके one two and three three देखिए, तो इन चीज़ों में आपने ध्यान देना होगा। सबसे पहले आपने इसी वोल्टेज रेगुलेटर को चेक करना होगा, फिर आपने ट्रांजिस्टर्स को चेक कर लेना होगा। तो बोर्ड पे लगे लगे बीप दे रहे हैं तो फिर भी आप एक बार चेक कर लीजिए, इनको निकाल के भी चेक कर लीजिए, हो सकता है कोई कैपेसिटर शॉर्ट हुआ हो, छोटे एसएमडी कैपेसिटर होते हैं वो शॉर्ट हुए हो या डायोड वगैरह शॉर्ट हुए हो तो इनकी वजह से भी हो सकता है। बाकी कंपोनेंट तो आपने चेक करने आपको आते ही होंगे, फिर भी जो इसकी शॉर्टिंग की सबसे ज़्यादा दिक्कत है, असल में जो ये कार्ड मैंने रिपेयर किया था, ये देखिए ये जो कार्ड मेरे पास हाथ में आप देख सकते हैं, इसकी वोल्टेज रेगुलेटर मैंने चेंज किया हुआ है। यहाँ पर जो इसका स्टेप डाउन करने के लिए यहाँ पे लगा रखा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो रेगुलेटर है ये यहाँ पर ख़राब था, तो इसको रिपेयर करके मैंने यहाँ पर नया रेगुलेटर यहाँ पर डाल दिया है। मतलब नया गया किसी और कार्ड से निकाल के डाल दिया था। और इसमें आईसी, इस वाले कार्ड पे ट्रांजिस्टर ख़राब था, तो यहाँ पर आप देखते देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर डाल दिया ट्रांजिस्टर। कोई बात नहीं, यहाँ पर आपका हाथ सही से बैठ नहीं पाता तो यहाँ पर डाल दीजिए। मैंने जल्दीबाजी में यहाँ पर डाल दिया, तो ये कार्ड भी मैंने ऑन कर लिया है। कई सारी कंडीशन में आपका इस वोल्टेज रेगुलेटर में भी ऑन हो जाता है चेंज करने के बाद, नहीं होता तो ट्रांजिस्टर। तीसरा स्टेप आपको फिर बता देता हूँ। तीसरा स्टेप है आपका ये वाली आईसी। इस आईसी की वजह से भी सबसे ज़्यादा डेड की कंडीशन आती है। तो इस कार्ड में ये आईसी भी चेंज की है मैंने, आप देख सकते हैं आईसी भी चेंज की थी। तो मैंने सारे कंपोनेंट चेक किए थे एक बार, ट्रांजिस्टर बिल्कुल ओके था, एक ट्रांजिस्टर मुझे शॉर्ट दिखा तो आईसी भी खराब थी, तो आईसी भी चेंज किया, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो हल्का सा, तो किसी किसी में रोम आईसी भी खराब होती है, तो टोटली आपने सीरियल वाइज चेक करना होगा। ये सारे स्टेप आप फॉलो कर लीजिए। दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और कुछ ना कुछ सीखने के लिए आपको मिला होगा। और किसी दिन मेरे पास एक कोई ख़राब कार्ड आ जाता है तो प्रैक्टिकली आपको भी मैं करके बता दूंगा। फिलहाल यहाँ पर कुछ कमेंट आई थी, उसके हिसाब से मैंने यहाँ पर आपको बेसिकली यहाँ पर नॉलेज दे दिया है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।